अगर आपने हमारी यूट्व चुनल कब तर सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको यहां सब्सक्राइब बटम दिख रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और हमें सब्सक्राइब कर दीजिए और 37 इसके सामने एक नोटिफिकेशन वेल आ रहा है इसे भी आप इनेबल कर दीजि दोस्तों आज का यह वीडियो राजस्तान इतिहास क्लास संस्क्रतिवे बुगल से समंदित 50 मेटपोन प्रस्न व्याक्या सहीत यह वीडियो पस्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, आरेस, एल्लिसी, पटवारी, वन रक्सक, ग्राम सेवक, राजस्तान कुलीस, सहीत, सभी पृत प्रतियों की परिक्साओं के लिए बहुत उप्योगी है, शुरू से लाज्ट तक यह वीडियो जरूर देखे, जिससे वरतमार में प्रतियों की परिक्साओं में, पूछ से जाने वाले प्रस्न के परकार के बारे में, आपको पता चलेगा, शुरू करता है अपने प्रस् पुस्तक विर विनोद किसके द्वारा लिखे गई है, सूर्यमल मिश्रन केश्री सिंग बाहरट, स्यामल्दास, कोरी संकर ओजा, स्यामल्दास कवी राजा स्यामल्दास का जनम, मेवाड राज्य थार्ट विल्वाड जिले के, सालिवाड गाओं में 1836 इश्वे में हुआ, मेवाड महारणा संबु सिंग ने कवी राजा को इतिहास लिखने का कार्य सोपा, महारणा सद्जन सिंग के समय, इतिहास लिखन का कार्य किया किया गया जिसे लगबक 18 सबरान में इस्वी के आज़ पास चप कर ये तैयार हुए विट्टी सरकार ने स्यामलदास को केशरे हिंद एवं महराणा ने कवी राज वे महा को द्याय की उपादी से विभूसित किया गया मेशूलीथिक सब्द का वास्त्रिक साब्दिक अर्थ है मद्य पासानकालिल यूग मद्य पूरा पासानकालिल यूग निम्न पूरा पासानकाल यूग मद्य पासंकाल यूग तो पासंकाल को तीन वागु में बाटा गया है पूरा पासंकाल, मद्य पासंकाल और नव पासंकाल पूरा पासंकाल को पेलियो लिथिक कहा जाता है और नव पासंकाल को नियो लिथिक कहा जाता है निमलिकित में से कहा के सास को द्वारा रावल तता महारावल की उपादियां ग्रहन की गई थी जोदपूर, डूंगरपूर, कोटा, विकाने तो इसका आंसर है डूंगरपूर डूंगरपूर यासत के सास के रावल तता महारावल की उपादियां ग्रहन की गई कोटा राजिय का संस्तापक निमल में से कौन था? मुकुंद सिंग, राव मादो सिंग, राव रतन सिंग, जालिम सिंग तो इसका अंसर है राव मादो सिंग कोटा राजिय राव मादो सिंग ने 1631 इस्वी में इसकी स्तापना की गई थी इससे पहले कोटा बूंदी रियासत के अंतरकत आता था निमलिकित में से किस मुगल साशक ने सवाई जेशिंग को राज राजेश्वर की उपादी से विबूसित किया था औरंग्जेव, सहाजा, भादूर साय, मुहम्मद साथ इसका आंसर है मुहम्मद साथ जयपूर के सासक सवाई जेशिंग ने जाटू के विद्रों को दमन किया था जिसके कारण मुहम्मद साथ ने जेशिंग को राज राजेश्वर स्री राजादी राज उपादी से विबूसित किया गया था निमलिकित में से कौन सा सई मेल नहीं है राणा प्रताप शिसोद्या राजामान सिंग हाडा जस्वन सिंग राठोड महाराना हमीर गुहिल तो इसमें राजामान सिंग हाडा ये मेल नहीं है राजामान सिंग अमेर के थे जो कच्छावन से समन्दित थे यहाँ कुछ युद्धू की सूची दी गई है जो मद्यकाल राज़स्तान में लड़े गए थे तरह इनका परतम युद्ध, खानवा का युद्ध, सुमेल का युद्ध, बटवाड़ा का युद्ध उनका काल करम निम्ना अनुसार है इनको जमाना है इसके अकोर्डिंग तो इसके इसाब से यह होता है यह पस्ट, सेकिंड, थर्ड, फॉर्थ, सबसे पहले तरह इनका परतम युद्ध, ग्यारा सो इक्राण में इस्वी में चोहान, साशक परत्वी राज्त्रित्ये, वर्शे मोहमध गोरी के मद्य, फिर खानवा का युद्ध, बावर और महाराणा सांगा के मद्य, गिरी सुमेल का युद्ध, फंदरा सो चो मालीस इस्वी में मारवाड के राव मालेव और सेर्शा शुरी के मद्य, और हाडा का युद्धि 1761 इस्वी में जेपूर के सासक सवय मादु सिंग वे 17 साल हाडा के मद्य हुआ था निम्न लिखित स्थालों के आगे उनसे समंदित किले दुर्गों के नाम कौन सा युख में सही है जेसल मेर मेरानगड जोद्पूर जुनागड सेरगड कोसवर्दन विकानेर सोनारगड तो यह सही है सेरगड कोसवर्दन जो बारा जिल्ले में परवन अधिक के तठ पर स्तित है सेर गड़ दुर्ग को स्वर्दन दुर्ग कहा जाता है जबकि मेरान गड़ दुर्ग जोद्पूर में जूना गड़ दुर्ग विकानेर में और सोनार गड़ जेसल मेर में संत पाबुजी के सिसे मुख्यते है रेबारी, जाट, छीपा, गुर्जर जिसका अंसर है रेबारी, उटू के देवता पाबुजी राठोड, रेबारी जाती के प्रमुख देवता है उट बिमार हो जाने पर पाबुजी की पूजा की जाती है और मारवार में उट लाने का स्रे विपाबुजी को जाता है राणा कुम्बा को निम्नांकित बार्दी अंत्रू में से किस में दग्स्ता हासिल थी सितार, गेटार, वीना, सारंगी तो इनको वीना वादक में दग्स्ता हासिल थी कोटा चित्रकारी सेली की विशे वस्तू मुच्चत है हातियों की लड़ाई की दर्शिये, सिकार की दर्शिये, दरबारी दर्शिये, उत्सव दर्शिये विसका अंत्र है सिकार की दर्शिये कोटा चित्र सेली में सिकार की दर्शिये इसके प्रमुक विशे थे जिसमें भी नार्यों को शिकार करते हुए दर्साया गया है। जबकि हात्यों की लड़ाई के द्रिश्य है, यह आमेर चित्रसेली का प्रमुक विशे है। सुची प्रतम एवन सुची देत्यों का मिलान कीजिए, निचे दिये गए कोड के आदार पर सही उत्तर का चैन कीजिए। शेख हमीमुदिन मीटे महाबली, मौलाना ज्याउदीन, शेख नजमुदिन, शेख बाबा इसहाथ। ये दरगा है, ये कहां सित है, ये सुची में मिलाना है, ज्याउदीन, शेख नजमुदिन, शेख बाबा इसहाथ। अगला किसन, निमलिकित में से कौन सा जल्दुर्ग का उत्तम उदारन है, कोटा, अचलगड, गागरोन, सहाबाद, गागरोन, जालावार जिल्ले में, काली सिंद और आहो नदी के संगम परस्तित, गागरोन दुर्ग, जल्दुर्ग किस रेली में आता है। एक सासक एवब संग्ठ पीपा किस स्तान से समन्दित है, आमबेर, वारानसी, जायल, गागरोन, इसका अंसर है गागरोन. संथ पीपा, जिनका बच्पन का नाम परताप सिंग था, जो गागरोन दुर्ग के सासक थे, परताप सिंग ने रामानंद जी से दिक्सा ग्रहन की और संथ बन गए, संथ पीपा दर्जी समुदाई के आराध्य देवता माना जाते है। स्रिंगार चवरी के समन्द में निमलिकित में से कौन सा कतन सक्त्य है। स्रिंगार चवरी कुमबा की पुत्री रमा भई के साधी के अउसर पर बनाया गया था। लेकिन वहाँ पर प्राप्त एक सिलालेक के अनुसार इसका निर्मान बंडारी विलाक ने 1449 निवासी स्वी में बन वाया था। सिता बाड़ी का प्रसिद मेला किस जिल्ले में लगता है। सिता बाड़ी का मेला ये हाडूती प्रदेश का सबसे बड़ा मेला है। ये मेला जेश्ट मार्क की अमावश्या को बारा जिल्ले में आयोजित होता है। ये सेर्य जन्जाती का कुम्द माना जाता है। रानी जी की बाड़ी का निर्मान खालिस्तान के द्वारा सन खालिस्तान में राजा के सासनकाल में करवाया गया था। नाथावती रानी द्वारा सोड़ा सुनची तरिस्वी में राव अनिरुद सिंग के काल में। बीम सिंग द्वारा सत्रा सुनची तरिस्वी में राव बुद सिंग के काल में। लाड कवरो द्वारा सत्रा सुनची तरिस्वी में राम सिंग के काल में। लाजकॉरो द्वारा 17 सुरी में बुद्च सिंग के काल में तो इसका अंचर है नथा वति द्वारा 169 रिश्वी में राव अनिरुत सिंग के काल में राणी जी की बावडी का निर्मान करवाया गया जो ये बुंदी में श्तित है Chamber of Princess का प्रतम Chancellor कोन था महाराव भीम सीन, कर्णी सीन, गज सीन, गंगा सीन इस Cancer है गंगा सीन विकानेर के महाराजा गंगा सीन Chamber of Princess जिसे नरेंदर मंडल भी कहा जाता है ये बारत वर्ष का एक पूर्वे विदान मंडल था ब्रिटिश काल में बारत के विदान मंडल का एक उच्छे एंवसाही सदन था इसकी स्तापना उननीस सो बीश इस्वी में ब्रिटेन के राजा वेसमराठ जोर्ज पंचम के साही फरमान द्वारा होई थी इसकी स्तापना करने का मूल उद्देश ये ब्रिटिश कालिल भारत की रियासतों को एक विदान मंडल रूपी मंच प्रदान करना था ताकि ब्रिटिश संडग्षित रियासतों के सासक ब्रिटिश सरकार से अपनी आसाओं तता आकामसाओं को प्रस्तुत कर सके इसके पर्थम चांसलर थे वीकानेर के महाराजा सर गंगा सेंग जिनका कार्यकाल 1921 से 1926 तक चांसलर रहे थे मेवाड एवं अंग्रेजु के मद्ये संदी पर हस्ताक्सर किये गए थे 8 मार्च 1848, 22 जनवरी 1848, 10 मार्च 1817, 10 मार्च 1818 इसका अंसर है 22 जनवरी 1818 इस्वी में मेवाड और अंग्रेजु के मद्ये संदी वही थे मेवाड के महारणा बीम सिंग ने अंग्रेजु से संदी की थे 22 जनवरी 1818 इस्वी में बरतपूर एवं अलवर ने ब्रिटिस इस्ट इंडिया कंपनी के साथ संदी की थे सिकंबर नॉवंबर 1803 में आगस्ट अक्टूबर 1804 में जनवरी परवरी 1804 में मार्च मही 1806 में इसका अंसर है सितंबर नॉवंबर 1803 में राजस्तान में सरपर्थम अंग्रेजु से सहयक संदी बरतपूर के राजा रंधी सिंग ने 29 सितंबर 1803 इस्वी में की गए थे उसके बाद 14 नॉवंबर 1803 में जनरल लेग के साथ रक्षात्मक एवं आक्रमक संदी अलवर के राजाने की थी राजपुतना रेजिडेंसी की स्तापना खालिस्तान इस्वी में और खालिस्तान में हो थी राजपुतना रेजिडेंसी की स्तापना 1835 नागोर, 1830 इस्वी में जोधपूर, 1829 इस्वी जैपूर, 1832 अजमेर तो इसका आंचर है 1832 अजमेर में राजपुतना रेजिडेंसी की स्तापना 1832 इस्वी में अजमेर में की गेती जिसका प्रमो के एजी जी के लाता था एजेंट टू गवर्नर जन्रल और राज़स्तान के प्रत्थम एजी जी जी थे मिस्टर लोकेट और अठारा सु सत्तावन की प्रांती के समय एजी जी जी थे पेट्रिक लोरेंच मेवार प्रजामडल की स्तापना खालिस्तान में खालिस्तान के द्वारा के गए 20 अप्रेल 1938 बलवन सिंग मेता द्वारा 24 अप्रेल 1939 मानिके लाल वर्मा द्वारा 24 अप्रेल 1940 बलवन सिंग मेता द्वारा 20 अप्रेल 1938 जमना लाल बजाज द्वारा तो इसका आंसर है 24 अप्रेल 1938 मानिक्यलाल वर्मा द्वारा मेवार परजावंडल स्तापना का स्रे मानिक्यलाल वर्मा को जाता है इन्होंने 24 अप्रेल 1938 को परजावंडल की स्तापना की थी जिसके प्रत्थम अध्यक्ष थे बल्वन सिंग, महता और उपाध्यक्ष थे बूरे लाल बया निम लिकित में से कौन सी गटना को गांधी जी ने डायर के कृत्ति से दुगुनी विबत्स कांड बताया निमूचना गटना मैं 1925, चंदावल की गटना मार्च 1942, दाबला की गटना मार्च 1947, वरण की गटना जून 1922 तो इसका आंचर है निमूचना गटना मैं 1925 अलवर रियासत में निमूचना गटना मैं 14 मैं 1925 को किसानों की सबापर चाजु सिंग, जिसे राजिस्तान का जनरल डायर का जाता है चाजु सिंग, ने गोलिया चलाई थी, जिसमें कहीं किसान सहीद हो गटना को गांधी जी ने डायर के कृत्ति से भी दुगुनी बताई हैं, दोहरी जूरीज में सही, जूरीज में डायर सही की संग्यादी जलियोला बागत्यकान से भी अधिक क्रूर बताया था प्रस्चित एकी आंदोलन का नेतरुत्वे किया गया था गोविंदगीरी, मोतिलाल तेजावत, सादू सिताराम, केश्वी सिंग बाहरट तो इसका आंसर है, मोतिलाल तेजावत, 1921 हिस्वी में, मोतिलाल तेजावत ने मातरी कुंडिया नामकस्तान से एकी आंदोलन सुरू किया था नव राजस्तान को राजदानी का मुद्धा हल करने है तो एक कमिट्री का गठन किया गया था, इसके अधिक्स्त है सक्ते नारायन, वीपी मेलन, वी आर पतेल, संकर राव देव सक्ते नारायन राव कमिट्टी का गठन किया था, इसकी सिपारिश पर राजस्तान की राजदानी जेपुर को बनाई गई सेत्रफल में राजस्तान का जेसलमेर जिल्ला दोलबूर जिल्ले से कितना बड़ा है 15.22 गोणा, 16.67 गोणा, 12.68 गोणा, 11.22 गोणा तो इसका आंसर है 12.66 गोणा सेत्रपल की द्रस्टी से जेसलमेर जिल्ला राजस्तान का सबसे बड़ा जिल्ला है जबकि सबसे छोटा जिल्ला है दोलपूर जेसलमेर जिल्ले का सेत्रपल दोलपूर जिल्ले के सेत्रपल से 12.66 गुना बड़ा है अरावली की निमलिकित परवत चोटियूं को उनकी उंचाई के आउरोई क्रम में यवस्तित कीजिए जरगा, अचलगड, कुम्बलगड, रगुनातगड ये चार चोटियां हैं इनको उंचाई के आदार पर गड़ते करम में यवस्तित करना जमाना है तो इन चारों में सई औप्षन है जरगा, अचलगड, कुम्बलगड, रगुनाथगड इन चारों में से सबसें उंची चोटी है जरगा, जिसके उंच 1431 मी, उदेवपुर जिल्ले में श्तित है अचल गड़ 1380 मीटर उची है जो सीरो जिल्ले में स्थित है कुंबल गड़ जो 1224 मीटर उची है रासमंद जिल्ले में और रगुनाद गड़ 1055 मीटर उची सिकर जिल्ले में है जो उत्री रावली की सबसे उची छोटी है निमलिकित मेंसे कौन सा युग में राजस्तान के अक्षांसिय देशांत्रे विस्तार को सई रूप से दर्शाता है ये दर अक्षान से विस्ता आ रहा है, ये दर देशांत्रे विस्ता आ रहा है 23 डिगरी 3 मिनट से 23 डिगरी 12 मिनट उत्री अक्षान से 17 डिगरी 47 मिनट से 17 डिगरी 17 मिनट पूरी देशांतर इन में से चारों में से जो सही आंसर है वो है 23 डिगरी तीन मिनट से 30 डिगरी बारा मिनट उत्री एक्षांस और 69 डिगरी 30 मिनट से 78 डिगरी 17 मिनट पूर्वी देशांतर के मद्य राजस्तान स्थित है शलचना की द्रिश्टी से राजस्तान के बहुतिक स्वरूप बहारत के नमलेकित में से किन उच्छावच प्रदेशों का हिस्स्ता है उत्री ब्रहत मेदान वे प्राइदी पे पठार, उत्री प्रवतिय परदेश वे उत्री ब्रहत मेदान, तट्य मेदान वे प्राइदी पे पठार, प्राइदी पे पठार वे उत्री प्राइदी पे परदेश इसका आंसर है उत्री ब्रहत मेदान वे प्राइडी के पठार राजिस्तान का जो बोतिक सुरूप है भारत के बोतिक सुरूप उत्री ब्रहत मेदान वे प्राइडी के पठार का भाग है निमलिकित में से कौन सा पठार अरावली परोत से समंदित नहीं है लसाडिया पथार उड्या पथार बगेलखन पथार बोराट का पथार तो ये बगेलखन का पथार अरावली पुर्तमाला से समंधी नहीं है जब कि लसाडिया का पठार ये उदेपुर जिल्ले में जेसमन जिल के पूरी भाग में इस्तित है उदिया का पठार जो शिरोई में है 1360 मिटर उचा राजिस्तान का सबसे उचा पठार है उदिया का पठार और बोराट का पठार ये गोगंदा से कुम्बल गड उदेपुर रासमन जिल्ले में स्तित है 1225 में जो राजिस्तान का तीसरा सबसे उचा पठार जबकि दूसरा सबसे उचा पठार आबू का पठार सीरोई में स्तित है वह नदी जो राजिस्तान में जक्षिन से परविश करके उप्रांथ पसिन के और बैती हुई पुन्य जक्षिन की और मुड जाती है माही, कालिसिन, चंबल, लोनी तो इसका आंसर है माही नदी मध्य परदेश से निकलती है बासवारा जिले से परविश करती है राजिस्तान में और बापस दक्षिन दिशा से परविश करती है दक्षिन में ही निकासी इसकी होती है निकलती में से कौन सा युग में सही सुमेलित है चंबल परियोजना राजिस्तान उत्रपरदेश नर्वदा परियोजना राजिस्तान उत्रपरदेश माही बजा सागर परियोजना राजिस्तान मध्य परदेश व्यास परियोजना राजिस्तान हर्याना तो इन चारों में से सही है व्यास परियोजना, राजस्तान, हर्याना, चंबल परियोजना, राजस्तान और मद्य परदेश की सहयुक्त परियोजना, नरवदा परियोजना, ये चार राजियों की सहयुक्त परियोजना, राजस्तान, मद्य परदेश, महारास्ट और गुजरा गुजरात की सहयुक्त प्रियोजना, नरब्दा प्रियोजना, माही बजा सागर प्रियोजना, राजिस्तान और गुजरात की सहयुक्त प्रियोजना है, विजराल की पाड़ी से निकलने वाली खारी नदी निमलिक्त में से किस अपवा तंतर का बाग है, बंगाल की खाड़ी अरब सागरिये अनिस्चित अपवा रांतरिक अपवा तो यह बंगाल की खाड़ी अपवा सहतर से समंदित है विज्ञाल की खाड़ी जेरा समंद में जो खारी नदी का उतगम होता है ये टौग जिलिवराजमेल के समें बनास में मिलती है ऐडवलू राजासथान का दख्शुने भाग, सी डवडी ॉज्ट्वलु टानle का उत्री भाग, वी डव्लू एच डव्लू सुषक मुरुस्त रुर्द। तो इसका सई आंशर है, सी डवलू जी राजास्थान का उत्री भाग, जो ये सुमेलित नहीं हो रहा है. CWG ये उपादर जलवायो प्रदेशन पूरी राजस्तान भाग को दर्शाता है 1918 में कोपेन द्वारा बनस्वति के आदार पर जलवायो का वाड़गी करन किया था जिसको राजस्तान को चार जलवायो में बाठा था निमलिकित में से कौन सा युग में सई सुमेलिक नहीं है उदेपुर्च तोडगड लाल काली मेटी अलवर जयकुल दोमट मेटी स्री गंगानगर हनमानगड बूरी बलुई मेटी कोटा जलवाड काली मेटी तो ये सुमेलिक नहीं हो रहा है स्री गंगानगर हनमानगड यहां बूरी बलूई मिट्टी नहीं, बूरी मट्यार दोमट मिट्टी पाहिया की है अगला किसन राजस्तान के जलवायों की प्रमुक विशेष्टा है वर्षा की एलिसित्ता, वर्षा का ऐसमान वित्रन, तापमान में विबिन्ता, आधरता में विबिन्ता इनले में से कौन कौन से सही है वो बताना है पस्ट सेकंड सही है कि पस्ट थर्ड सही है सेकंड पॉर्थ सही है कि पस्ट सेकंड थर्ड पॉर्थ सही है तो ये चारो सही है ये चारो राजस्तान की जलवायों की विशेश ताय है अगला क्यूशन इंद्रा गांदी नहर के पूर्ण होने पर राजिस्तान के कितने सेत्र में इसके द्वारा सिचाई का लाब प्राप्त हो सकेगा 17.41 लाख हेक्टर, 11.63 लाख हेक्टर, 15.17 लाख हेक्टर, 19.65 लाख हेक्टर इसका आंसर है 19.65 लाख हेक्टर इंदरा गांदि नहर इसे राजिस्तान की मरुगंगा, रेगिस्तान की स्वण रेका, राजिस्तान की जीवन रेका के नाम से जाने जाने वाली जब नेरमपूर्ण हो जएगी तब राजिस्तान को 19.65 heaktar में सीचाई होगी पस्मी राज्थान की मिट्टी अमली और सारी ततु से संसिक्त कैसे हो जाती है जल प्रवा से मिट्टी की नीचली सत्य से उपर की और कोशिकाउं द्वारा जल विशाव से मिट्टी के अपक्सालन से मिट्टी की उपरी सत्य से नीचे की और जल विशाव से तो इसका अंसर है मिट्टी की नीचली सते से उपर की और कोशिकाउं द्वारा जल रिसाव से मिट्टी अमलिय और उप्षारिय होती है मिट्टी की पी-एच मान के अदार पर इसके तीन परकार होते हैं जिसका pH मान साथ होता है वो उदासिन मिटी कहलाती है तो जिसका pH मान साथ से कम होता है वो अमलिय मिटी कहलाती है अमलिय मिटी के उपचार के लिए फॉस्पोरस और जरस्ते का परियोग किया रहता है और जिसका pH मान साथ से अधिक होता है वो सारिय मिटी कहलाती है जिसका उ सेत्रपल के आउरोई क्रम में राजिस्तान में वन प्रकार की कौन से क्रमावली सही है तो राजिस्तान में जिस वन पाय जाते हैं तो वनों के सेत्रपल के आधार पर उनको आउरोई क्रम में बताना है गटते क्रम में बताना है चार प्रकार के बंदेर के सुष्क परणपाती, मिश्रित परणपाती, उसने कटी बंदी काटेदार, उपोष्क परणपाती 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 काट अधिक सेत्रपल जो वनू का है वो सुष के पढ़न पाती है और सबसे कम सेत्रपल जो उपोस्ण कटी बंदी है सदार हरित वन है अगला क्यूशन है राजिस्तान निमलिकित में से किन वन्य जीव परिष्टिति की स्तलूप पर वर्तमाल में जेव उत्ता एवं जीन पुल सनलक्षन का कारिय प्रगति पर है बुंदी, तालचापर, फुलवारी किनाल, बंदवारेटा, नारगड, सद्जनगड, सरिस्का, माउंट आबू, सेतामाता, कॉंबलगड, केला देवी, केवला देव, गना पक्सिवियार, केवला देव, गना पक्सिवियार, जेशमन जील, मुकंद्रा पाड़ी, रन तो इसमें आंसर सही होगा, नारगड, सद्जनगड, सरिस्का, माउंट आबू, नारगड, जेपुर में, सद्जनगड, देपुर, सरिस्का, आलवर, माउंट आबू, सीरोई में हैं अगला क्रिस्टन राजिस्तान के जिल्ले, जिल में खस नाम की सुगंदित गास प्रचूरता में उगती है जालावाट, बुंदी कोटा, बिलोडा, आजमेट चितोडगर, बरतपुर टौक, सवई मादुपूर, करोली, अलवर, दोलपूर इसका अंसर है, बरतपुर टौक, सवई मादुपूर, राजिस्तान के पूर्वी भाग में खस जो गास उगती है, जो एक सुगंदित गास है अगला क्रिस्टन राजिस्तान में प्लियोरोसिस की समस्या से प्रेडित को कुबड़ पट्टि से तर कहां सित है नागोर अजिमेर, बासवड़ा, डुंगरपूर, बरतपूर अलवर, टौक दोसा यह है नागोर अजिमेर नागोर अजिमेर जो पानी में प्लुराइड के मात्रा सरवादिक है इस वज़े से इस सेत्र को कुबड़ पट्टे कहा जाता है और इसे बाका पट्टी भी कहा जाता है अगला क्यूशन राज़स्तान में मरुस्तली करण का मूल कारण क्या है वर्षा की नियुनता जलवायू परिवर्तन तो इसका अंचर है वर्षा की नियुनता वर्षा की नियुनता ही राज़स्तान में मरुस्तली करण का मूल कारण माना जाता है अगला क्यूशन है सूची पस्ट सूची से सुमेलित कीजिए तता सूचियों के नीचे दिये गए कूट का पुर्यों कर सही उतरकत चैन कीजिए सूची पस्ट राजस्तान के सेत्र और सूची सेकिन में पस्व की नस्क लें उत्र पस्मी राजिस्तान, दक्षन पस्मी राजिस्तान, दक्षन पूरु, मद्यवर्ती राजिस्तान उत्र पस्मी राजिस्तान, राटी, कांकरेश, थार पारकर और गिल तो इसको मिलाना है, इसका आंसर है उत्तर पस्मी राजस्तान राटी नसल की ये सारी नसले गायों की नसले हैं उत्तर पस्मी राजस्तान राटी नसले की गाये पायाती है दक्षन पस्मी राजस्तान में कांकरेग पस्मी राजस्तान में थार पार कर और दक्षन पूरु मद्धे वर्ती राजस्तान में कीर नसल की गाई पाई जाकी है राजस्तान से गुज़रने वाले निमलिकित राष्ट्री राजमार्ग में से कौन सा राष्ट्री राजमार्ग राजस्तान भू भाग में सरवादिक लंबा है NH 11, NH 12, NH 15, NH 8 इसका अंसर है NH 15, NH 15 पस्वी राजस्तान में अंतराष्ट स्वीमा के समानतर गुज़र रहा है इसकी कुल लंबाई 845 किलोमेटर है ति राजस्तान का सबसे लंबा नेशनल हाईवे है राजस्तान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिल्लों में होता है कोटा बुंदी बारा, जालावाड, अजमेर सिरोई, रासमन देपचितोडगड, बासवाड़, हनमानगड, स्री गंगानगड इसका अंसर है बासवाड़, हनमानगड, स्री गंगानगड, इन तिन जिल्लों में अमेरिकन का पास का उत्पादन किया जाता है वेक खनीज, चीन में राजिस्तान का देश में एका दिक पत्ति है कौन कौन चे खनीजे जिसमें राजिस्तान का एका दिकार है, जिसमें राजिस्तान का भारत में 100% उत्पादन होता है तामड़ा उलस्टोनाइट, क्रेल नाइट, संग्मरमर, जासपर तामड़ा पैल्सपार जिप्सम, जासपर तामड़ा पन्ना उलस्टोनाइट, जासपर तामड़ा संग्मरमर, सिशा जस्था तो इसका आंसर होगा जासपर, तामड़ा, पन्ना, बुलेस्टो नाइट इन चार खनीजू में राजस्तान का एक अधिकार है अगला किसन राजस्तान की प्रतम सिचाई परियोजना जिसमें जल्ड सनलेक्षन है तुप फवारा पदित्ती को अपनाय गया था है यह मुना जल्ड सिचाई परियोजना, नरबदा नहर परियोजना, सिद्मुक नहर परियोजना, साधरवाडा नहर परियोजना तो इसका आंसर होगा नरबदा नहर परियोजना 18 मार्च 2008 को सिलू गाउं में पाली कूचाए गया था यह नरबदा नहर से जालोर बाड में दो जिल्लों में से सिचाई होती है तो राजस्तान की पहली परियोजना है जिससे 15 सिचाई पतती अपनाया गया है राजस्तान में प्रति सो वर किलोमेटर सेतर पल पर सड़कों की लंबाई कितनी है 50 km, 16.29 km, 45.23 km, 90.23 km इसका आंसर है 16.29 km राजिस्तान का खरनी जुत्वादन में योगदान के समन्द में हिमलिक्त में से कौन सा कत्थन ऐस सत्य है राजिस्तान बारत का 7.30 वुलेस्टोनाइट उत्वन करता है राजिस्तान बारत का 96% प्लुराइट उत्वन करता है राजिस्तान बारत का 25% रोग फास्प्रेट उत्वन करता है राजिस्तान बारत का 90% जास्वर उत्वन करता है इसका जो गलत बताया जारा है वो है राजिस्तान बारत का 90% जास्वर उत्वन करता है राजिस्तान वारत का 100% जास्पर उत्वन करता है ये थे अपने मैटपून प्रस्ण मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ तब तब के लिए जेहिंग बंदे माशा